आज हम जानेंगे कुछ ऐसी सरकारी स्कीम्स के बारे में जिन से हमको मिल सकता है मुफ्त में पैसा हेलो मेरा नाम है मेधा और आप देखना शुरू कर चुके हैं जोश्मन सरकार हम लोगों को सपोर्ट करने के लिए कई स्कीम्स निकालती रहती हैं जिन से हमें मिलता है पैसा और काफी सारी फ्री की फैसिलिटीज सरकार ऐसी कई schemes निकालती है लेकिन हम लोगों को अक्सर इनके बारे में पता नहीं चलता या हम काफी बार confused रहते हैं तो चलिए आज हम इन schemes के बारे में जान देते हैं पहली scheme जिनमें सरकार हमें पैसे दे रही है वो है इश्रम कार्ड इस योजना को financially backward या minority class के लिए लेकर आया गया था इस योजना का नाम है इश्रम योजना इस योजना को सही से चलाने के लिए सरकार ने इश्रम पोर्टल भी शुरू किया है अभी तक इस पोर्टल से करीब 30 करोण लोगों को इश्रम कार्ड इश्यू करवाई जा चुके हैं इसमें register करने वालियों में से जादा तर महिलाई है अब जानते हैं इस कार्ड के benefits क्या है पहला benefit तो ये है कि आप इस कार्ड का लाब हर state में उठा सकते हैं यानि कि अगर आप बिहार के हैं तो आप UP में भी इस कार्ड का लाब उठा सकते हैं बस इसमें हर state अपने अपने हिसाब से policies add और remove करती रहती है इस scheme से आप दो तरह के लाब उठा सकते हैं एक आप इसके जरी काफी social facilities पा सकते हैं और दूसरा आप इसके जरी नौकरी भी पा सकते हैं नौकरी पाने के लिए आपको इस portal में सारी information भरनी होगी और आपको नौकरी या training या internship जो भी चाहिए वो mention करना होगा इस portal पर आपको बहुत सारी welfare schemes की भी जानकारी मिल जाएगी जैसे प्रदान मंत्री मांधन योजना से आपको 60 साल की उमर में मन्तली 3000 रुपे की pension मिल सकते हैं इस scheme का आप 18 से 40 साल की उमर में हिस्सा बन सकते हैं यहां आपको ऐसी ही दूसरी योजनाय मिल जाएंगी जैसे प्रदान मंत्री आवास योजना ग्रामी जिसके तहट beneficiaries को plain areas में घर बनाने के लिए 1.2 lakh की assistance प्रोवाइड की जाती है और 1.3 lakh की assistance प्रोवाइड की जाती है हीली areas में घर बनाने के लिए अगली scheme है skill India यानि की प्रदान मंत्री कौशल विकास योजना अगर बेरोजगार हैं या कोई नौकरी ढूण रहे हैं या कोई training लेना चाहते हैं जो पैसे कम होने की वज़ा से नहीं मिल पा रहे हैं तो आपको scheme के बारे में सुनना ही चाहें scheme में सरकार मुफ्ट में skill training देती है और इसमें आपको 3-6 महीने तक के courses मिल जाएंगे यह course करके आप job ready बन जाएंगे इसमें कुछ खास courses हैं जैसे computer training, digital marketing, aims और इसरो की workshop, programming, makeup artist, graphic designing वगेरा जो आप कर पाएंगे जब आप course पूरा कर लेंगे तब सरकार आपको एक certificate भी देती है, साथ में सरकार आपको 5-10,000 रुपे भी देती है और placement की भी facility होती है मतलब सरकार ने कुछ companies के साथ tie up किया हुआ है, वो companies आपकी skills देखकर आपको job भी दे सकते हैं तीसरी scheme है stand up India, यह scheme basically और तो SC, ST work के लोगों के लिए बनाई गई थी ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें महिलाएं किसी भी work की हो वो इस scheme का फाइदा उठा सकते हैं और एक कम से कम एक महिला जो अपना खुद का business शुरू करना चाहते हैं, उन्हें हर nationalized bank branch के जरिये 10 लाग से 1 करोड तक का लोन दिया जा सके एक बात तो साफ है कि अगर आप एक महिला है और आप अपना कोई नया business शुरू करने का सोच रही है तो आप किसी भी nationalized bank से loan ले सकती है यह loan उनको दिया जाएगा जो नया नवेला business शुरू कर रहे हैं अब वो business, manufacturing, services, agri allied activity किसी में भी हो सकता है इस scheme के तहट loan उनहीं को दिया जाता है जो पहली बार अपना business शुरू कर रहे है यानि की green field enterprises को ही दिया जाता है जो borrower है उसकी history में पहले कोई default loan का tag नहीं लगा होना चाहिए इस scheme के लिए लिए गए loan को वापस करने के लिए आपको 7 साल दिये जाएंगे और 18 महीने का moratorium period भी दिया जाता है तो ये थी कुछ सरकारी schemes जिनसे आपको पैसा मिल सकता है अगर आपकी कुछ सवाल हो तो हमसे comment section में जरूर पूछेगा और कैसी लगी आपको ये schemes हमें वो भी बताईएगा आज के लिए हमारी तरफ से इतना ही आप देखते रिए जोश मैनी शुक्रिया मुझे यकीन है कि ये talk सुनने के बाद हमारे मन में भी एक जोश उठा है हम भी अपने मेहनत की कमाई को invest करके उसको double कर सकते हैं अब ज्यादा कमाई करेंगे तो खर्चा भी करेंगे अगर ऐसे ही हर खर्चे पर भी आधा पैस वापस मिले तो आप Flipkart, Mintra, Amazon, Naika जैसी वेबसाइट पर तो खर्चा करते ही होंगे कैश करो आप पे आपको इन सभी वेबसाइट पर और अन्य 1500 ब्रांड्स पर 50% तक का कैश बैक मिलता है हमें बस कैश करो आप पे जाना है वहां से Flipkart या अन्य कोई भी ब्रांड सिलेक्ट करना है हमें हर बार की तरह ही शॉपिंग करनी है लेकिन इस बार मिलेगा कैश बैक यह कैश बैक आपके हर शॉपिंग पे मिलेगा और वो कैश बैक होगा सभी ओफर्स, डिसकाउंट, सेल्स या स्पेशल ओफर्स के डिसकाउंटिड अमाउंट के उपर और प्लेस करने के बाद यह सारा कैश बैक आपके कैश करो वालेट में अड हो जाएगा जो confirmation pay आप बहुत आसानी से अपने Amazon पे, flip card, gift card या bank account में भी सीधा transfer कर सकते हैं तो यह आदट डाल लो पहले cash करो पे आओ, यहां से किसी भी site पर जाओ और unlimited savings पाओ तो cash करो, ash करो click on the link in description and download cash करो app now